Hello everyone, welcome to learnmathuniquely. आज हम algebra पढ़ेंगे। देखिए क्वेश्चन है हमारा x plus one by x is equal to three हो तो x cube plus one by x cube का वैल्यू हमें निकालना है। इसके पिछले video में हमने x square plus one by x square का वैल्यू हम कैसे निकालते हैं वो हमने सीख लिया है। तो चलिए फिर हम शुरू करते हैं। देखिए हमें निकालना है x cube plus one by x cube, मतलब में हमें इसका क्यूब करना है, ठीक है। हम पहले बेसिक से सीखेंगे फिर हम ट्रिक से सीखेंगे, ठीक है। तो चलिए फिर हम शुरू करते हैं। X plus one by x is equal to three है तो हमें इसका क्यूब करना है। तो हम लिखेंगे x plus one by x का whole cube is equal to three का होल क्यूब, ठीक है। अब x plus one by x का होल क्यूब करना है। X को हम a मान सकते हैं और वन बाई x को हम b मान सकते हैं, ठीक है। A plus b का होल क्यूब करना है, cube plus one by x का होल क्यूब प्लस तीन एक्स गुना वन बाई एक्स गुना x plus one by x, ठीक है। ये हमारा a plus B का होल क्यूब का फॉर्मूला है। इज इक्वल टू तीन का क्यूब करना है, तीन का क्यूब होता है सत्ताईस, ठीक है। अब इसे हम सॉल्व करेंगे, x cube plus one by x cube plus x और वन बाई एक्स है, ये हमारा कैंसिल हो जाएगा। तो हम लिखेंगे तीन x plus one by x. आप देख सकते हैं में हमारा x plus one by x का वैल्यू तीन दिया हुआ है।
हैं।
x plus one by x का वैल्यू हम यहाँ पर तीन लिखेंगे, ठीक है, इज इक्वल टू सत्ताईस। अब हम लिखेंगे x cube plus one by x cube is equal to सत्ताईस। हम यहाँ लिखेंगे, यहाँ पर गुना करेंगे, तीन गुना तीन नौ होता है, नौ को हम इक्वल टू के इधर भेजेंगे, ठीक है। नौ को हम इक्वल टू के इधर भेजते हैं तो माइनस में बदल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे साइन कौन सा है, प्लस का साइन है, प्लस का साइन इक्वल टू के इधर आता है तो माइनस में बदल जाता है, माइनस नौ, ठीक है। अब x cube plus one by x cube is equal to अठारह, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। बेसिक से हम कैसे सॉल्व करते हैं वो हमने सीख लिया। अब हम ट्रिक से कैसे सॉल्व करते हैं वो हम देखते हैं। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स याद रखने हैं। देखिए हमने पढ़ा है प्लस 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 होता है, लेकिन ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए प्लस का साइन माइनस में बदल जाएगा, ठीक है। प्लस माइनस माइनस होता है लेकिन यह प्लस में बदल जाएगा। माइनस प्लस माइनस होता है लेकिन यह प्लस में बदल जाएगा। माइनस माइनस प्लस होता है लेकिन यह माइनस में बदल जाएगा, ठीक है। तो ट्रिक है हमारा, अगर ऐसा क्वेश्चन दिया हो x plus one by x is equal to three हो तो x cube plus one by x cube, मतलब में क्यूब निकालना है, तो हमारा ट्रिक है एन क्यूब प्लस माइनस तीन एन, ठीक है। एन क्या है हमारा, जो नंबर यहाँ पर दिया हुआ है x plus one by x का वैल्यू जो दिया हुआ है वही हमारा एन है, ठीक है।
एन क्यूब प्लस माइनस तीन एन, ठीक है। एन क्यूब मतलब में तीन का क्यूब, साइन कौन सा होगा, प्लस प्लस है तो हम यहाँ पर माइनस का साइन लिखेंगे। तीन गुना तीन, एन का वैल्यू तीन है हमारा, तीन का क्यूब मतलब में तीन तिहाई नौ, नौ त्रिक का सत्ताईस, सत्ताईस माइनस तीन तिहाई नौ इज इक्वल टू एटीन, ये हमारा आंसर हो गया। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, तो प्लीज़ एक लाइक करें। देखिए सेकंड क्वेश्चन है हमारा, x plus one by x is equal to five हो तो x cube plus one by x cube का वैल्यू हमें निकालना है। तो ट्रिक था हमारा एन क्यूब प्लस माइनस तीन एन, ठीक है। एन का वैल्यू क्या दिया हुआ है, फाइव दिया हुआ है, तो फाइव का क्यूब, और यहाँ पे साइन कौन सा होगा, प्लस का साइन यहाँ भी है और प्लस का साइन यहाँ भी है, तो यहाँ पर माइनस का साइन होगा, प्लस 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 होता है, लेकिन हम यहाँ पे माइनस का साइन लिखेंगे। तीन गुना पाँच, ठीक है। पाँच का क्यूब करते हैं, पाँच पच्चीस पच्चीस, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस माइनस पाँच तिहाई पंद्रह होता है, पंद्रह, एक सौ दस, ये हमारा आंसर हो गया। आई होप आपको ये क्वेश्चन अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। वीडियो helpful lgi तो प्लीज़ एक लाइक करें और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल learnmathuniquely को सब्सक्राइब करें। Thank you.